Hello guys, welcome to today's video. Now first of all you have to know one rule while making a team in IPL auction कि अगर आप एक 25 प्लेयर्स की टीम बना रहे हैं IPL auction के टाइम, आपके टीम में मैक्स टू मैक्स आठ फॉरेन प्लेयर्स होने चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं हो सकते। और while playing an eleven during a game आप चार से ज़्यादा फॉरेनर नहीं खिला सकते। और इससे रिलेटेड मेरे को कई सारे डाउट्स आए uh, कि एक टीम ने इस रूल को ब्रेक किया है और अपनी टीम में आठ से ज़्यादा फॉरेनर्स परचेज कर लिए हैं। सो आज इसी के ऊपर एक मैं वीडियो लेके आया हूँ, इसको अंत तक ज़रूर देखिएगा। Now when you scroll through the IPL squads of all ten IPL teams, और जब आप हैदराबाद का स्क्वाड देखेंगे, आप इसको गूगल पे कहीं भी देख सकते हैं, क्रिकबज पे, E S P N cricket info पे, और आगे मैं इसके स्नैपशॉट्स लगाता हूँ। आप देखेंगे कि ऑक्शन के बाद हैदराबाद की टीम में नाइन ओवरसीज़ प्लेयर हो गए हैं, और जब आप एक एक करके वेरीफाई करेंगे तो you will find a new name who is Jhatved Subramaniam. He was born in 1999 in Hong Kong, और एक रिस्ट स्पिन बॉलर है, एक मिक्सचर है युजवेंद्र चहल और रवि बिश्नोई का। वो अंडर 19 वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स 2016 में हांगकांग के कैप्टन भी रह चुके हैं, but he hails from a Tamil speaking family और he was relocated to Chennai in 2021। और जो लोग तमिलनाडु प्रीमियर लीग देखते हैं उनको इनका नाम अच्छे से पता होगा, because he has played a crucial role in winning the T N P L trophy in 2023 for Lyca Kovai Kings. और उन्होंने man of the match performance करी थी, जहाँ पे उन्होंने फाइनल में नेल्लई रॉयल किंग्स को ऑलमोस्ट सौ रन से बीट किया था। और इसका मतलब ये है कि he is no more a foreigner, he is shifted to India and wants to play for India in upcoming times. और उन, उन्होंने एक स्टेटमेंट भी दिया था जहाँ पे उन्होंने कहा था कि he is happy to join a full member nation, and as, as he said that he has done masters in banking and finance uh, in UK. So if cricket doesn't go well, he is ready for something else. So I think that is a good backup plan from uh, Subramaniam. और इसके बाद it is clear that Subramaniam is no more a foreign player. He doesn't play for Hong Kong any long. He wishes to play for India soon and he plays for a team in TNPL. So he is now a domestic player who was relocated to Chennai in 2021. और अब हैदराबाद ने उनको 20 लाख रुपए में खरीदा है, जो उनके करियर के लिए एक बहुत बड़ा बूस्ट है, because being a wrist spinner, अगर आपके हेड कोच डेनियल विटोरी होते हैं, अगर आपके spin bowling coach Muttiah Muralitharan होते हैं, आपके fast bowling coach Dale Steyn होते हैं, आपकी टीम में एक स्पिनर वनिंदु हसरंगा जैसे होते हैं, so I think that is a big boost in early years of your career if you are just 24 years old. So that was a glitch from website end. और ऐसा कुछ भी नहीं है, हैदराबाद ने कोई भी रूल ब्रेक नहीं किया है, उन्होंने अपनी टीम में आठ फॉरेनर ही लिए हैं। अगर आप उनके नाम ले तो Heinrich Klaasen, Travis Head, Markram, Hasaranga, Marco Jansen, Phillips, Pat Cummins और फजलहक फारूकी। और इस प्रोसेस में उन्होंने एक गलती कर दी है because they have now a headache कि which foreign player should they play in starting 11। और जैसा हर्षा भोगले ने कहा था, आप उनको सुनिए पहले।
क्या है जो है, जो एग्जाम समझ में नहीं आती उसी किताबें बहुत पढ़ते जाते हैं नहीं, <laughs> मैं पढ़ते जा रहा हूँ, पढ़ते जा रहा हूँ, समझ में नहीं आ रहा मेरे को। एक ही मेरे को जहन में जो है चीज़ है, वो ये कि वो सेवन प्लस फोर जो है नहीं, शायद उन लोगों सेवन ओवरसीज फोर इंडियन।
हाँ।
कहीं को बोले तो Markram, Klaasen, Jansen, Phillips, Head, Hasaranga, Cummins, ये सात में से चार ही खेलते हैं।
करेक्ट।
कौन से चार?
वो तो सर मैडम जा रहे हैं।
तो फिलिप्स जो है हलीम खाएगा, यानसेन को जो है बघारे बैंगन,
हाँ। हाँ।
फारूकी, फारूकी खाएगा मिर्ची का सालन, और, और हसरंगा के लिए शायद एक आध मैच खिलाएंगे, नहीं तो हसरंगा के लिए जो है कुर्बानी का मीठा।
और पैट कमिंस खाएगा मलाई। सर हैदराबाद में कहाँ घूम सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों को चांस नहीं मिलने वाला सर, कहाँ जाए घूमने?
वो ठीक है। हाँ, बहुत जगह है, फलकनुमा पैलेस,
फलकनुमा पैलेस।
अब भी जाके आया हूँ मैं, बहुत जबरदस्त है।
So this is going to be a real headache. And secondly, uh, जैसा मैंने बताया कि सुब्रमण्यम एक लेग स्पिनर है, so that makes Hyderabad with a spin bowling options of more than 10 players. अगर आप देखें, Sundar, Markande, Shahbaz Ahmed, Hasaranga, Subramaniam, Markram, Phillips, Abhishek Sharma, Travis Head, Abdul Samad, every one of them can give a few overs of spin, uh, when needed. So that makes कि Hyderabad in any given point of time in the during the league, they will definitely have more than 4 to 5 options of spin in their 11 any given point of time. So that makes Hyderabad unique. But overseas वाली जो issue है वो उनको एक, अ, अच्छे से टैकल करनी पड़ेगी। So yes, that was it from today's video. Uh, because काफ़ी सारे क्वेरीज आ रहे थे कि हैदराबाद ने क्यों रूल ब्रेक किया है, इसके पीछे क्या रीजंस है, क्या ये सच है कि नहीं। I thought of making a small video for you all. So please give a like if you like the video and do share the video to your cricket friends, and I will see you soon in the next video.